Hey guys, shortest trick ever for ATP calculations in fatty acid. अभी तक आप क्या करते थे कि Fatty Acid को कैलकुलेट करने के लिए, ATP calculate करने के लिए Fatty Acid बीटा ऑक्सीडेशन में आपको acetyl CoA, number of cycle का पता करना, FADH2 का पता करना या NADH का पता करना कितना निकल रहा है, उसे कितने ATP बन रहे हैं, फिर आप कैलकुलेट करने की कोशिश करते थे। लेकिन मैं आपसे कहूँ आपको इस चीज़ की ज़रूरत है ही नहीं, आप सिर्फ कार्बन नंबर से ATP को कैलकुलेट करवा सकते हैं। तो कैसे, इस वीडियो को अंत तक देख के आप जान सकते हैं। और आप सिर्फ सैचुरेटेड Fatty Acid ही नहीं, अनसैचुरेटेड Fatty Acids के ATP Calculation भी 10 सेकेंड में कर सकते हैं। सो आज ये ट्रिक मैं लेके आया हूँ जो कि कहीं पे आपको अवेलेबल नहीं होने वाली है। सो इस ट्रिक को देखिएगा और देखने के बाद अगर अच्छा लगता है तो मैं आपके कमेंट को जरूर चाहूँगा कि आपको ये वीडियो लगी कैसे, ये ट्रिक लगी कैसे, तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। देखने के बाद लाइक शेयर सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं फटाक से वीडियो पे। और ये आपके Fatty Acid लिस्टेड आउट है जिसमें कुछ सैचुरेटेड Fatty Acids है, कुछ अनसेच-, मोनो अनसैचुरेटेड है एंड कुछ पॉली अनसैचुरेटेड है। इसमें मो-, सैचुरेटेड में butyric, lauric, myristic and palmitic stearic acid, जिसमें नंबर ऑफ कार्बन यहाँ पे 12, 14, 16 एंड 18 होते हैं। पामिटोलिक एसिड, ओलिक एसिड और मोनो अनसैचुरेटेड, इसमें 16 कार्बन एंड 18 कार्बन। मोनो अनसैचुरेटेड का मतलब है कि 1 डबल बॉन्ड ये पाया जाता है और पोजीशन इनका 9th पोजीशन पे है, that is odd position. Linoleic, linolenic, arachidonic, उसके बाद ईका सैम्पेटेनोइक एसिड्स है, डोकोसा हेक्सेनोइक एसिड्स है। ये जो पर्टिकुलरली Fatty Acids है ये पॉली अनसैचुरेटेड है जिसमें कि आपके 2, 3, 4, 5, 6 ऐसे डबल बॉन्ड पाए जाते हैं। शुरुआत होती है 9 से 12, एक डबल बॉन्ड 9 पे होगा, एक 12 पे होगा। लिनोलिक में एक 9, 12, 15 है, 3 डबल बॉन्ड में, तीन तीन के गैप में चल रहा है। देखिए 9 से 3 ऐड करेंगे 12, 9 3 12, 12 3 15, 5 to 8, 8 to 11, 11 to 14, 5 to 8, 11, 14 and 17। This is the way, like ये इस तरीके से नंबर जो डबल बॉन्ड है उसका पोजीशन है, मैं पहले ही बता चुका हूँ। तो ये क्लासिफिकेशन जिसको नहीं पता था उसके लिए मैंने यहाँ पे डाल दिया है। ये ओमेगा Fatty Acid कौन कौन से ओमेगा क्लासिफिकेशन से हैं and these are the number of ATPs for this particular fatty acid calculations. तो कैलकुलेट कैसे करना है जनाब, उसके लिए फॉर्मूला नीचे दिया हुआ है। तो चलिए शुरू करते हैं इस फॉर्मूला का। ये फॉर्मूला आपको कहीं अवेलेबल नहीं होने वाला है। अनसैचुरेटेड Fatty Acid को भी सेकंड्स में सॉल्व करेंगे एंड सैचुरेटेड भी करेंगे। तो शुरुआत करते हैं सैचुरेटेड Fatty Acid को कैलकुलेट कैसे करना है विद दिस फॉर्मूला। सो क्या करना है आपको कि number of ATP will be 7 into C minus 6। C is the carbon, C जो है यहाँ पे कार्बन है।
कार्बन नंबर कितना है। आपको कोई साइकिल, कोई एफएडीएच, कोई एसिटाइल, कोई कुछ भी नहीं चाहिए, सिर्फ Fatty Acid के कार्बन नंबर। ये टेबल आपको सब कुछ करवा देगा, even ATP calculation, positions and everything. तो चलिए देखने की कोशिश करते हैं कैसे इस चीज़ पे करते थे। तो ये था सेवन कार्बन है आपके पास, seven into C minus six यानी seven into carbon number minus six करना है। लॉरिक एसिड में बारह कार्बन, तो बारह into seven eighty four, twelve into seven eighty four minus six seventy eight A T P. Myristic acid में fourteen carbon, fourteen into seven minus six, ninety eight minus six, ninety two A T P. Palmitic acid में sixteen carbon, sixteen into seven minus six, one hundred twelve minus six, one hundred six A T P. Seventy, stearic acid में eighteen carbon, eighteen into seven minus six, one twenty six A T P minus six A T P, that is one twenty A T P. ये देखा कितना आसान हो गया, एक सेकेंड में, मतलब एक स्टेप में लगभग दस सेकेंड का कैलकुलेशन है और दस सेकेंड में आप इस पर्टिकुलर सैचुरेटेड Fatty Acid को Solve कर सकते हैं। कई लोग सोचते होंगे सर सैचुरेटेड Fatty Acid तो हर कोई बताता है, क्या आपके पास कोई शॉर्ट ट्रिक है अनसैचुरेटेड Fatty Acid का? तो क्यों नहीं है जनाब। ये देखिए इसमें क्या है, अनसैचुरेटेड Fatty Acid में एटीपी का फॉर्मूला यही है, थोड़ा सा हमें मॉड्यूलेट करना है क्योंकि जब इवन नंबर पे डबल बॉन्ड होता है, क्योंकि डबल बॉन्ड एक ऑक्सीडाइज्ड फॉर्म होता है सिंगल बॉन्ड का, तो यहाँ पे या तो एक एफ ए डी एच टू का लॉस होगा या एक एन ए डी एच टू का लॉस होगा। एफ ए डी एच टू का लॉस होगा तो आपको वन पॉइंट फाइव माइनस करना पड़ेगा, और अगर आपका एन ए डी एच का लॉस होता है तो टू पॉइंट फाइव माइनस करना पड़ेगा। तो एन ए डी एच का लॉस तब होता है जब डबल बॉन्ड आपके इवन नंबर पे प्रेजेंट हो, and N A D, F A D H two का लॉस तब होता है जब आपका ऑड नंबर पे प्रेजेंट हो। यानी एफ ए डी एच टू का लॉस होगा तो वन पॉइंट फाइव माइनस करेंगे एंड टू पॉइंट फाइव जो अगर इवन नंबर पे होगा तो हम टू पॉइंट फाइव माइनस करेंगे। अब कई लोग सोच रहे होंगे यहाँ पे प्लस क्यों किया है, क्योंकि मैंने ये माइनस को कॉमन लेके सारे सिक्स से सबको ऐड कर दिया है। देखिए मैंने ब्रैकेट लगा दिया है जिससे कि आपको यहाँ पे क्या हो जाएगा कि सिक्स में सब ऐड करके इकट्ठा माइनस कर देना है सेवन सी से। तो अब आपको सेवन सी में सिर्फ सिक्स माइनस नहीं करना है, उसमें ऑड और इवन से जो एन ए डी एच या एफ ए डी एच टू का लॉस हो रहा है उनको भी माइनस करना है। तो इसमें जो है थोड़ा सा लेस हो जाएगा। चलिए देखते हैं, प्रैक्टिस करते हैं, अपने आप समझ में आ जाएगा। ये है पामिटोलिक एसिड, सोलह कार्बन एक डबल बॉन्ड। पहला डबल बॉन्ड नाइन्थ पोजीशन यानी ऑड पोजीशन पे, नाइन कैसा है, ऑड पोजीशन है, तो ऑड पोजीशन पे आ रहा है, तो यहाँ पे इस ऑड का नंबर एक है, वन पॉइंट फाइव करेंगे, इवन पोजीशन पे कोई डबल बॉन्ड नहीं तो जीरो कर दिया, यानी मल्टीप्लाई होकर वो जीरो हो जाएगा। तो seven into sixteen minus six in plus two point five into zero zero हो जाएगा, one point five into one one point five, यानी ये टोटल वैल्यू सेवन पॉइंट फाइव हो जाएगी जो माइनस करनी होगी। तो सेवन पॉइंट फाइव माइनस कर दिया तो एक सौ छः में से एक वन पॉइंट फाइव माइनस किया तो वो आ जाएगा आपका one zero, one zero four point five, क्योंकि हमने एक इस वन हंड्रेड ट्वेल्व में से क्या किया था, सिक्स माइनस करके एक सौ छः टीपी तो किया ही था, इसमें एक जो है वन पॉइंट फाइव और माइनस कर देना है। तो ये कंडीशन हो गई आपकी टोलिक एसिड के लिए ओलिक एसिड 18 कार्बन का एक डबल बॉन्ड ऑड पोजीशन पे, नाइन्थ पोजीशन पे, यानी कि आपको क्या करना है 120 वाले में से एक F A D H two को लॉस करवाना है। ऑड पोजीशन पे क्या होगा, F A D H two को लॉस होगा तो वो माइनस करवा देंगे तो ये आ जाएगा 118.5। सिमिलर फॉर्मूला ये है आपका लिनोलिक एसिड, दो डबल बॉन्ड, दो होगा तो एक ऑड और एक इवन पे, दैट इज लाइक इस तरीके से दो डबल बॉन्ड पे आ जा रहे थे, नाइन एंड ट्वेल्व पे चल रहा था। सो नाइन एंड ट्वेल्व पे आपने किया तो ये कंडीशन आपके पास अपीयर होगी। Here if you can understand, तो ये जो है आपका अपीयर होता है लॉरिक एसिड के लिए सेवन इंटू एटीन, ये तो सेवन सी का हो गया, minus six plus two point five into one and one point five into one, यानी कि आप दस माइनस करेंगे तो इस तरीके से आपका ये कैलकुलेशन यहाँ पे आ जाएगा। इसके अलावा जो है आपके लॉरिक एसिड, लीन, लिनोलेनिक एसिड में तीन डबल बॉन्ड है, दो ऑड पोजीशन पे एक इवन पोजीशन पे। ऑड के लिए दो का मल्टीप्लाई किया 1.5, इवन के लिए 2.5 में 1 का मल्टीप्लाई किया, 6 और जोड़ दिया, इस पूरे वैल्यू को इससे माइनस कर दीजिए तो ये आंसर आ जाने वाला है जनाब। इसके बाद एरेक्डिनोइक एसिड है, चार डबल बॉन्ड है जिसमें दो और दो इवन, तो इसमें 2.5 से भी 2 मल्टीप्लाई, 1.5 से 2 मल्टीप्लाई, इसको 6 में जोड़ के 20 इंटू सेवन से माइनस कर दीजिए, एक सौ छब्बीस ए टी पी आ जाएगा। उसके बाद आपके जो ये कंडीशन था, ये Fatty Acid बताया था दैट इकोसेपेंटेनोइक एसिड ई है और डोकोसा हेक्सेनोइक एसिड, तो इकोसेपेंटेनोइक एसिड में 22 कार्बन 5 डबल बॉन्ड थे, 5 डबल बॉन्ड में 3 ऑड पोजीशन 2 इवन पोजीशन आएगा। देखिए यहाँ पे 3 ऑड पोजीशन क्यों है, कौन कौन सा है, 5, 11 एंड 17, 3 ऑड पोजीशन है और 2 इवन है 8 एंड 14। तो इस तरीके से आपने किया। सो हियर 3 ऑड के लिए आप one point five three, one point five में 3 का मल्टीप्लाई करेंगे और 2 ऑड पोजीशन में जो है आप उसको 2.5 का मल्टीप्लाई करेंगे, तो 2.5 point five into two plus one point five into three plus six, इसको जो है बाईस इंटू सेवन से माइनस कर दीजिए तो ये आ जाएगा one thirty eight point eighty P, one thirty eight point five A T P. And डोको, डोकोसा हेक्सेनोइक एसिड्स में 6 डबल बॉन्ड है, 3 ऑड पोजीशन पे और 3 इवन पे। ऑड पोजीशन पे तो थ्री, टू पॉइंट फाइव में 3 मल्टीप्लाई, 1.5 में 3 मल्टीप्लाई, क्योंकि इवन पे भी है। तो इस तरीके से आपने क्या किया कि 6 में जोड़ दिया सबको आपके बाईस इंटू सेवन से मल्टी, यहाँ पे 12 बाई मिस्टेक है, इसको 22 करेक्ट कर लीजिएगा। So this is the way ये जो है आपका अल्टीमेटली कैलकुलेशन है। तो देखा आपने कैसे सेकंड्स में कैलकुलेट कर सकते हैं इन दो फॉर्मूलेस का यूज़ करके। सो, आप इन फॉर्मूलेस का यूज़ करिए और सेकंड्स में सेचुरेटेड या अनसेचुरेटेड Fatty Acid के cal-, ATP को कैलकुलेट करिए। अगर ये वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना और कमेंट करना बिल्कुल मत भूलना। Free courses of ICMR is running on the eLearnam app. Download the app from the Play Store and वहाँ पे स्टैटिस्टिक्स के कोर्स एंड ऑल भी चल रहे हैं पेड कोर्सेज में, तो भी जुड़ सकते हैं। विजिट करिए eLearnam के ऐप को डाउनलोड करने के बाद और वहाँ पे आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। इसके अलावा अगर आप Unacademy पे जुड़ना चाहते हैं तो भी मैं पढ़ाता हूँ, कई सारे batch courses are running. You will find live classes, smart notes, recordings, quizzes, all educators, more than enough.
All units at a single place. And let's have fun with the science. Subscribe the Unacademy, use the referral code Viren to get the 10% discount, क्योंकि Unacademy पे मैं पढ़ाता हूँ CSIR और eLearnam पे मैं पढ़ाता हूँ GATE, DBT और icmr। तो जुड़िए हमारे साथ और क्रैक करिए entrance examination for very confidently and smartly. Thank you so much. Until then, bye bye, take care and all the best.